नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल गरुड धर्मार्थ पर, दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं, तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, मिठाई बांठने के लिए हो जाईए तैयार, क्योंकि 150 वर्षों के इतिहास के पश्चाद 25 मार्च 2024 को एक ऐसा चंदर गरहन लगने जा रहा है, जिसमें पूरे 21 तरीके के शुभ योग बन रहे हैं, जिसका प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष प्रभाव 12 की 12 राश जिनका जीवन इस चंदर गरहन के पश्चाद पूरी तरह से बदल जाएगा, ना केवल इनको इनके जीवन में भाग्य का साथ मिलेगा, बलकि इनके जीवन में होगी धन की वर्षा, अब इनको करोड़ पती बनने से कोई नहीं रोक सकता, नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से गरुड धर्मार्थ चैनल में, दोस्तों, 150 वर्षों के पश्चाद एक ऐसा इत्तिफाक बन रहा है कि 25 मार्च के दिन जो चंदर गरहन लगने जा रहा है, इस चंदर गरहन के पश्चाद 12 में से 5 राश वालों को करोड़ पती बनन रहे थे, यह चंदर गरहन 25 मार्च 2000 और 24 को लगने जा रहा है, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह कोई मामूली चंदर गरहन नहीं होगा, बलकि यह महा चंदर गरहन होने वाला है, जयोतिश वैदिक के अनुसार बताया जा रहा है कि इस चंदर गरहन के दिन पूरे 21 तरीके के शुब योग बन रहे हैं, और यह समय पूरे 150 वर्षों के पश्चात आया है, बताया जा रहा है कि 25 मार्च को ही फॉल गुन मास की शुकल पक्ष की पूर्णिमा पड़ रही है, मतलब कि 25 मार्च 2024 का चंदर गरहन अपने आप में बहुत ही खास और ताकतवर चं तो यकीन मानिये दोस्तों, इन उपायों का आपको पलट करके करोणों गुना लाभ मिलेगा, हमारे धर्म शास्तर में कुछ ऐसे उपाय बताये गए हैं, जिनको 25 मार्च मतलब कि चंदर गरहन के दिन आ जाए, तो ना केवल आपको अपने जीवन की हर प्रकार की परेशान दुर्भाग्य, गरीबी से मुक्ति मिल सकती है, बलकि आप अपने जीवन में खुद देखेंगे कि कैसे आपको धन, दौलत, सुख, समरिध्ध की प्राप्ती होगी। कोई भी उपाय करते हैं, तो उसका पलट करके आपको लाब मिलता ही मिलता है। और यदि आपने सही मुहूर्थ पर उसका उपाय कर लिया, जो आपको हम बताने जा रहे हैं, तो यकीन मानिये दोस्तों, आपको करोड़ों गुना पलट करके लाब मिलेगा। दोस्तों, ऐसा आखिर क्यों दोस्तों? आपको बता दें कि इस दौरान नकारात्मक शक्तियों का प्रभाव बहुत तेजी से पढ़ने लग जाता है. इसी लिए पूरे साल जितने भी तांत्रिक होते हैं, वह चंदर ग्रहन के दिन का इंतजार करते हैं. चंदर ग्रहन के दिन जितने भ हो ही नहीं सकते. चंदर ग्रहन के दिन आप कोई भी उपाय करेंगे, उसका आपको लाब मिलेगा ही मिलेगा. और आज की इस वीडियो में हम आपको उन महा उपाय के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसके बारे में हमारे धर्मशास्त्र में वर्नन है. और दोस्तों, इन उ भाग्य का साथ मिलेगा, बलकि आपके जीवन में आप जिस भी कार्य को भी शुरू करेंगे, उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी. तो आज के इस वीडियो में हम आपको वह सटीक और संपूर्ण जानकारी देने जा रहे हैं, जो चंदर ग्रहन के दौरान आपको कोई भी गलती करेंगे, तो उस गलती वजह से आपका दुर्भाग्य पूरे साल आपके पीछे पड़ा रहेगा. किन्तु यदि आपने चंदर ग्रहन के दौरान वह उपाय कर लिये, जो आपको हम बताने जा रहे हैं, तो पूरे साल आपको इसका लाब मिलता रहेगा. और 25 मार्च के दिन, चंदर ग्रहन भी लग रहा, 25 मार्च के दिन फालगुन मास की शुकल पक्ष की पूर्णिमा भी पड़ रही है. अब पूर्णिमा के बारे में आप यह जान लीजिये, कि फालगुन मास की शुकल पक्ष की पूर्णिमा के दिन माता लक्ष्मी जी धरती प आप पर कृपा बरसाएगी। हम आपको जितने भी उपाए बताने जा रहे हैं, उसमें से कुछ ऐसे पाएं हैं, जिससे साक्षात आपको माता लक्ष्मी जी का वर्दान और आशीरवाद प्राप्त हो सकता है। और इन उपाएं को करने के पश्चात आप खुद देखेंगे कि आपके जीवन में धन चुम्बक की तरह खींचा हुआ चला आएगा। इसलिए दोस्तों, यदि आप भी चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी की कृपा आप पर और आपके परिवार पर सदैव बनी रहे, माता लक्ष्मी जी के आशीरवाद से आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नती करें, बहुत ही आगे रहे। माता लक्ष्मी जी का वह और वो आशीरवाद आपको मिले, कि जिस कार्य को भी आप शुरू करें, उस कार्य में आप आपको सफलता प्राप्त हो। तो दोस्तों, पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में जै माता लक्ष्मी अवश्य लिख दीजिए और दोस्तों, कमेंट बॉक्स में आप अपनी राशे भी डाल दीजिएगा, जिससे कि अपनी राशे कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा, देखिए दोस्तों, बहुत से लोग यह सोचते हैं, कि यदि टोने टोटके करके इतनी आसानी से पैसे मिल सकते हैं, तो पूरी दुनिया में इनसान मेहनत करेगा ही क्यों, वह तो टोना टोटका ही करेगा, तो दोस्तो यह होती है आपकी नकारात्मक सोच। देखिए, इस दुनिया में जितने भी अमीर व्यक्ति होते हैं, वह सिर्फ मेहनत करके अमीर नहीं बन जाते हैं, या वह अपने भरोसे ही बैठे रहते हैं, एकादशी, अमावस्या, पूर्णिमा, सूर्य ग्रहन, चंद्र ग्रहन, य इसके दौरान किये गए उपाय, इस दौरान किये गए पूजा पाठ, आपको पूरे जीवनकाल लाब देते रहते हैं। इसी लिए दोस्तों, आप लोगोंने देखा भी होगा, जितने भी तांत्रिक होते हैं, जियोतिश होते हैं, वह सब क्या करते हैं, ऐसे ही दिनों का इंतजार करते हैं, और आपने भी हमारे वीडियो में बताय हुए उपाय कर लिए जो आपको हम बताने जा रहे हैं, तो यकीन मानिये दोस्तों, आपकी किसमत को बदलते देर नहीं लगेगी, इन उपाय को करने के पशचाद पूरे साल आपको इस उपाय का लाब मिलता रह है, पहले तो यहाँ आप जान लीजिए, फालगुन मास की शुकल पक्ष की पूर्णिमा तिथी, यानि 25 मार्च 2024 को, सोमवार को लगेगा ये चंद्रग्रहन, सुभह 10 बज कर 2 से शुरू होगा, और 2 पहर 3 बज कर 2 मिनट तक रहेगा, ये चंद्रग्रहन भारत में दिखा यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, उत्तरीका अमेरिका, दक्षन अमेरिका, प्रशांथ, अट्लांटिक, आर्केटिक और अंटार्केटिका के अधिकांश हिस्सों में दिखाई देगा, दोस्तों, उपाय बताने से पहले बात कर लेते हैं, उन 5 भाग्यशाली राशि की, तो इस लिस्ट में जो पहली राशी आती है, वह राशी है, मेश राशी, यह चंद्र ग्रहन, मेश राशी, के लोगों के लिए माता लक्ष्मी जी के आशीरवाद से शुभ फलदाई रहने वाला है, आपके सुख सौभाग्य में वृद्ध होगी, मेश राशी के जो ल लोगों की प्रतिष्ठा बढ़ेगी, मेश राशी के जो लोग बिजनस कर रहे हैं, उन्हें उनके बिजनस में तरक्की के अवसर मिलेंगे, अचानक धन लाब के योग बन रहे हैं, मेश राशी के लोगों के अठके हुए काम जल्द पूरे हो जाएंगे, दोस्तों, इस ल प्रभाव से आपकी किस्मत चमकेगी, आपको भाग्य का साथ मिलेगा, नौकरी में आपका प्रमोशन हो सकता है, किसी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी को निभाने में सक्षम होंगे, आपकी प्रगति की रह आसान होगी, वरिशब राशी के जो लोग वर्ग से जुड़े ह उन्हें मुनाफ़ा कमाने का अवसर प्राप्त होगा, आपकी आर्थिक स्थिती मजबूत बनेगी, चंद्रदेव की कृपा से आपको मानसिक शान्ती का एहसास होगा, दोस्तों इस लिस्ट की अगली राशी जो है वह राशी है, कन्या राशी, साल का पहला चंद्र ग्रहन माता लक्ष्मी जी के आशीरवात से, कन्या राशी वालों के लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है, आपको भाग्य का पूरा साथ मिलेगा, इन राशी के लोगों के सभी अटके काम बन जाएंगे, इस चंद्र ग्रहन से आपको बहुत लाब पहुँचने वाला है कन्या राशी के को अपनी मेहनत का पूरा फल प्राप्थ होगा, कन्या राशी के जो लोग व्यापार करते हैं, उनके हाथ कोई बड़ी डील लग सकती हैं, आपका पारिवारिक जीवन सुखमय होगा, आपको कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती हैं, आपको नौकरी में इस चंद्र ग्रहन में आपको में कई नए अवसर मिलने की संभावना बन रही है। यदि आप लोग व्यापार करते हैं, तो व्यवसाय में लाब के योग्य बनेंगे। धनु राशे के लोग अपनी सभी अधूरी इच्छाएं पूरी कर पाने में सक्षम होंगे। सेहत की परिशानी आपकी जल्द दूर हो जाएगी। वेतन में व्रिद्ध होगी दोस्तों और माता पिता के साथ आपके संबंध मजबूत होंगे। कार्यस थल पर सफलता के योग्य बनेंगे। आपकी आर्थिक स्थिती में सुधार आएगा दोस्तों। इस लिस्ट की अगली जो है वह राशी है सिंह राशी। दोस्तों सिंह राशी वालों को बता दें माता लक्षमी की कृपा जी कृपा इस चंदर ग्रहन में आपके उपर बनी हुई है। समय अब बहुत ही बेहतरीन होने वाला है। आपको बता दें, आपको न किवल मान सम्मान मिलेगा, बलकि समाज द्वारा आपकी काफी तारीफ भी की जाएगी। इसके अलावा, अब आपको अपने जीवन में ऐसे नए अवसर मिलने वाले हैं, जिससे आपके जीवन में अच्छा बदलाव होगा। जी हाँ, दोस्तों, माता लक्ष्मी की कृपा आपके उपर बन रही है, इसके साथ ही आपको काफी धन लाब भी होगा। जब एक तरफ परिवार में खुशियों का माहौल बना रहेगा, वहीं दूसरी तरफ व्यापार में वृद्धि होगी सिंहराशिवालों, अब आपको चारों तरफ से लाब ही लाब मिलने वाला है। माता लक्ष्मी की कृपा आपके उपर बन रही है। साथ ही साथ जो लोग नौकरी करते हैं, उन्हें नौकरी में पदोननती के साथ साथ वेतन वृद्धि के भी पूरे योग्य है। सिंहराशिवालों, आपको बता दें कि माता लक्ष्मी की से अब आपके लिए धन प्राप्ति के अनेकों अफसर प्राप्त होंगे, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा और आपकी आर्थिक स्थिती मजबूत होगी, साथ ही साथ आपके घर परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा। जो लोग संतान प्राप्ति की इच्छुक हैं, उन्हें संतान प्राप्ति का सुख मिलेगा, जिससे घर परिवार में खुशियां ही खुशियां होंगी। दोस्तों, आपको बता दें कि माता लक्षमी की कृपा से सिह राश्यवालों अब आपके जीवन में आपको अपार खुशियों की प्राप्ति होगी, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। तो यह थी आज की विशेश जानकारी, उम्मीद है यह जानकारी आपके काम आएगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य कर दीजिए और रोजाना नई नई जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।